अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चावल के पकोड़े। आपने बनाया नहीं बनाया तो अब बनाइए। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, टेस्टी और कम बजट में ये तैयार होते हैं बहुत सारे। तो आपने वीडियो को पूरा देखना है ताकि सारे स्टेप आपको अच्छी तरह समझ आ सके और आपकी जो रेसिपी बने वो परफेक्ट बने। तो चलिए कुकिंग को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने यहाँ पर लिया है एक कप चावल का आटा, दो बड़े चम्मच मैदा डाल दें। आप इसकी जगह गेहूं का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हो। एक बड़ा चम्मच सूजी, आधा कप दही, चार हरी प्याज थी, इसे बिल्कुल बारीक हमने काट के इसमें शामिल कर लेना है। आप इसकी जगह पर एक कप प्याज जो नॉर्मल होती है उसे भी काट कर डाल सकते हो। तीन से चार हरी मिर्चें और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, वन फोर टीस्पून बेकिंग सोडा, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें डाल दें। अब अच्छी तरह से हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। थोड़ा थोड़ा आपने पानी का इस्तेमाल करना है, एक साथ पानी ज़्यादा नहीं डालें वरना आपका जो ये मिक्सचर है गीला हो सकता है। तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा आपने डालें। जब आपको लगे कि परफेक्ट पकौड़ियाँ बनने के लिए रेडी है बेटर, तब तक आपने डालना है। तो यहाँ तकरीबन एक कप के करीब पानी हमने इसमें ऐड कर लिया है। अब इसमें जाएगा अदरक, ये रह गए थे तो अब हम इसमें शामिल कर लेंगे। इस तरह कद्दूकस करके इसमें शामिल कर लें। तो आपसे रिक्वेस्ट, अगर चैनल पे आप मेरे पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर एक बार सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह की मज़े मज़े की रेसिपी आपको मिलती रहेगी। तो अच्छी तरह से हमने फ्लफ़ी करना है, बिल्कुल स्मूथ बैटर को करना है। तो हाथों से खूब अच्छी तरह से इसे फेंटें। तो देखिए इस तरह होना चाहिए आपका बैटर, बिल्कुल स्मूथ और फ्लफ़ी। तो ये रेडी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूल्हे पे हमने तेल रख दिया था, खूब अच्छी तरह से गर्म कर लिया। अब चूल्हे की फ्लेम को हमने मीडियम करना है और इसमें दूर दूर आपने अपने पकौड़ों को तलना है। तो इकट्ठे जितना आपके बर्तन में आ सके आप उतना डाल दें और फिर थोड़े देर के लिए इसी तरह आपने छोड़ दें।
तो ये जब तक कलर थोड़ा आ जाए तो आपने इसे अलट पलट कर अच्छी तरह से हर तरफ से कुक हो जाए, इसका कलर गोल्डन हो जाए, तब तक आपने पकौड़ों को फ्राई करना है। तो ये लीजिए आपके पकौड़े, राइस पकौड़े तैयार हैं। इसी तरह आपने सारे पकौड़ों को तैयार कर लेना है और इस पकौड़ों को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। इसी तरह हम सारे पकौड़ों को तैयार कर लेंगे। तो आपने अपने पसंद के हिसाब से चटनी सॉसेस के साथ इसे यूज़ किए, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है। आप इसकी आवाज़ सुन लें। ये लीजिए, ज़बरदस्त, बहुत ही करारे बने हैं। तो आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों में, फैमिली के साथ खूब शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।